नमस्कार साथियों, वेदांत क्लासेज के इस बेहतरीन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। विद्यार्थियों, जैसा कि आप सबको पता है, हम पशु परिचर की जो भी Part-B वाली जो क्लास है उनके ऊपर चर्चा कर रहे थे और उसमें आज जो हमारा टॉपिक का नाम रहने वाला है वो रहने वाला विद्यार्थियों ऊन कतरन। क्या ऊन कतरन हमारे टॉपिक का नाम रहेगा। तो देखिए, ऊन कतरन जैसे इमेज वगैरह दिखाई दे रही है तो इससे आपको बिल्कुल स्पष्ट पता लग गया होगा कि हम कौन से किसके बारे में चर्चा करने की तरफ जा रहे हैं। आपके सामने एक भेड़ है और भेड़ के देखो बहुत बड़ी बड़ी ऊन है और इस वाली जो इमेज में है इसकी ऊन को काटा जा रहा है। तो ऊन को काटना ही क्या है, ऊन को मतलब उसके शरीर से हटाना ही क्या है, ऊन कतरन है विद्यार्थियों। तो इस टॉपिक का नाम आपको पता होना चाहिए कि ऊन कतरन नाम है, यानी कि Wool Shearing इसका इंग्लिश में बोलते हैं इसको। अब देखिए इसमें पढ़ेंगे क्या क्या हम, सबसे पहले इन बिंदुओं को जानते हैं। एक तो बेसिक जानकारी ले लेंगे इसके बारे में कि ऊन कतरन होता क्या है और जैसे ऊन कौन से समय पर इसको काटना सही रहता है तो वो भी देखेंगे, उसका बारे में बड़ा डिटेल से आगे जानकारी लेंगे। इसके अलावा ऊन कतरने की जो विधियां हैं, कौन कौन से मेथड से ऊन कतरन का काम किया जाता है उनको देखेंगे। ऊन कतरते समय जो जो सावधानियां बरती जाती है, भाई कौन कौन सी सावधानियों का ध्यान रखना चाहिए तो उनको भी हम आगे देखेंगे। इसके अलावा पश्मीना क्या होता है, मोहेरे क्या है, अल्पाका क्या होता है, अंगोरा नामक जो ऊन है वो किससे प्राप्त होती है, अभिमार्जन जिसको होर्डिंग कहते हैं वो क्या होता है, रीलिंग वगैरह, ऐसी कुछ शब्दावली आपको देखने को मिलेगी। तो इनका मतलब क्या होता है, रीलिंग क्या है यहाँ पे ऊन कतरन से संबंधित, या फिर और कोई बच जाता है कोई तथ्य तो उसको हमने अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों में ले लिया है। तो इस प्रकार से हम इसके बारे में डिटेल से अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं ऊन कतरन, यानी कि भेड़ों के ऊन को त्वचा की एक पतली परत के साथ उसके शरीर से हटा दिया जाता है। इस प्रक्रिया को ऊन कतरना या ऊन कतरनी कहते हैं। देखिए इमेज में मैं वापस बता दे रहा हूं आपको, ये जो इस प्रकार से जो काटी जा रही है उनको हटाया जा रहा है। अब हो सकता है इसको मशीन से भी हटाया जाता है, कैंची वगैरह से भी हटाया जाता है, तो वो तो इसकी वीडियो में आ जाएगा, वहां देखेंगे, है ना। देखिए इसके अलावा एक वर्ष में दो बार ऊन काटी जाती है। कब कितनी बार कितनी बार काटी जाती है? दो बार काटी जाती है। वर्षा ऋतु के बाद कतरी गई ऊन अगर हम देखते हैं तो पीली हो जाती है, क्योंकि जो ऊन होती है ना वो बारिश की वजह से पीलापन आ जाता है उसमें। जब भी अगर हम ऊन को काटते हैं अगर वर्षा ऋतु के बाद में, तो वो कैसी हो जाती है, पीली हो जाती है, उसका थोड़ा ध्यान रखना। भेड़ों से ऊन को विभिन्न विधियों के द्वारा प्राप्त किया जाता है। इसके अलावा भेड़ बकरियों में समय समय पर बालों को हटाना आवश्यक होता है, इसलिए भी ऊन को काटा जाता है। भाई आप कभी सोचते होंगे कि ये ऊन क्यों काटी जाती है, हालांकि ऊन के बहुत सारे फायदे होते हैं, जैसे वस्त्र वगैरह बनाते हैं, ऊनी वस्त्र वगैरह जो बनते हैं वो इन्हीं के बनते हैं और कई तरीके से इनका उपयोग होता है, क्योंकि जब भी तो विद्यार्थियों इनका आर्थिक लाभ मिलता है।
देखिए, कोई भी जब पशु पाला जाता है तो पशु को पालने के पीछे कई कारण होते हैं। जैसे कोई पशु पाला गया तो उसका क्या क्या एक व्यक्ति को लाभ मिल सकता है पशुपालक को। तो एक तो पहली बात तो अगर बात करें तो दूध देने वाला है तो दूध का उसका हमें फायदा मिल जाता है। अगर कुछ पशुओं को मांस के लिए पाला जाता है तो मांस के लिए हम उसका पालन पोषण करते हैं। इसके अलावा कुछ का ऊन ऊन का ऊन उपयोगी होता है तो ऊन को हम बेचते हैं। और इसके अलावा ऊन देखो जब आ, कोई पशु होता है तो उसकी चमड़ी, उसकी हड्डियाँ वगैरह सब कुछ काम आता है। तो एक जब पशुपालन हो किया जाता है तो उसको बहुउद्देश्य तरीके से किया जाता है। तो ऊन कतरने का जो राइट समय है वो क्या है? देखिए, ऊन भेड़ को जो ऊन होता है, अगर भेड़ की बात करें तो सर्दी और गर्मी से बचाती है, इसलिए ऊन को ऐसे समय काटना चाहिए जो जिस समय ना तो ज्यादा सर्दी हो ना गर्मी हो, क्योंकि ऊन जब भेड़ के ऊपर रहती है तो उसको सर्दी गर, सर्दी भी नहीं लगती ज्यादा और ना गर्मी लगती। तो ऐसे मौसम में काटना चाहिए जिस समय भयंकर सर्दी भी नहीं पड़नी चाहिए और भयंकर गर्मी नहीं पड़नी चाहिए, ऐसे समय काटना चाहिए। अगर देखे सामान्यतः, क्योंकि वर्ष में दो बार ऊन काटी जाती है, तो एक तो फरवरी मार्च के महीने में काट लेते हैं और एक बार सितंबर के महीने में काट लेते हैं, क्योंकि सितंबर के महीने में सर्दी स्टार्ट होने वाली होती है विद्यार्थियों, सर्दी स्टार्ट नहीं होती, सर्दी स्टार्ट होने से पहले। और गर्मियाँ फरवरी मार्च में कोई ज़्यादा गर्मी नहीं पड़ती तो उस समय काट लेते हैं, और महीना डेढ़ महीना में फिर और उनके बाल वो ऊन आ जाते हैं, बाल आ जाते हैं, तो फिर इससे उनको कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। इन सारी बिंदुओं को ध्यान रखना, तो ये महीने याद रखना, दो यहाँ से पर्सन बनने की पूरी पूरी संभावना है। देखिए, ऊन कतरने की जो विधियां है, ये जो भेड़ है अगर इसका ऊन काटा जाएगा तो कौन कौन से तरीके से ऊन काटा जाता है? तो तीन तरीके से ऊन काटा जाता है। एक तो कैंची की सहायता से या क्लिपर की सहायता से ऊन को काटा जाता है, और, और दूसरा कौन सा मशीन की तरीके से, और एक रासायनिक जो केमिकल वगैरह है उनका प्रयोग करके भी ऊन को हटा दिया जाता है। तो पहला देखते हैं, पहली विधि में क्या आता है, कैंचियों के द्वारा या क्लिपर के द्वारा। तो ये जो व्यक्ति आपको दिखाई दे रहा है, देखिए नीचे भेड़ को लेटा रखा है, बकरी को लेटा रखा है, और इसके देखिए किस प्रकार से कैंची से ये काट रहा है, काट रहा है ना कैंची से, दिखाई दे रहा है आपको, इस प्रकार काट रहा है। और ये वाला जो व्यक्ति दिखाई दे रहा है ये विद्यार्थी क्लिपर से काट रहा है, यूं छिल रहा है, मतलब जैसे माना कोई भेड़ है तो भेड़ को इस प्रकार से यूं छिलने का काम कर रहा है, तो इसके भी इसका ये उनको हटाई जा सकती है। दूसरी होती है एक मशीन होती है, मशीन की सहायता से हटाई जाती है, तो इसको मशीन के द्वारा हटाना बोलते हैं। इसमें क्या होता है, समय की भी बचत हो जाती है और इसमें लंबी ऊन जो ऊन होती है, ऊन के जो रेशे होते हैं वो प्राप्त कर लिए जाते हैं, क्योंकि कैंची से काटते हैं तो हो सकता है थोड़ी थोड़ी बच जाती है, लेकिन इससे बिल्कुल बराबर लेवल की कट के आ जाती है, इस टाइप की मशीन होती है। और देखिए ये व्यक्ति इसमें काटने का इमेज दिखाई दे रहा है, है ना। आगे देखो, अगर इसमें हम देखते हैं इधर वाला, यहाँ पे तीसरी जो विधि है वो है रासायनिक विधि। कौन सी है? रासायनिक विधि। अगर हम रासायनिक विधि की बात करें तो इसको 1970 में इसका आविष्कार किया था, अमेरिका में इसका आविष्कार हुआ था। कहां पर हुआ था? अमेरिका में इसका आविष्कार हुआ था। इस विधि में भेड़ को 24 मिलीग्राम किलोग्राम वजन की दर से साइक्लोफॉस्फाइड रसायन खिलाया जाता है, जो 12 दिन के पश्चात ऊन गुच्छे के स्वतः ही गिरने लग जाती है। मतलब एक ऐसा केमिकल ऐसा कुछ रासायनिक पदार्थ खिलाया जाता है भेड़ को, तो स्वतः ही उस भेड़ की क्या होने लग जाती है विद्यार्थियों, ये जो ऊन है वो गिरने लग जाती है। देखिए जैसे ये भेड़ है तो देखो इसके चकते चकते बने हुए ना ये, तो ये ऊन स्वतः ही नीचे गिरती रहती है। तो ये तीसरा तरीका है। तो सबसे बेस्ट जो तरीका है इसमें ये मशीन वाला है, इसमें भेड़ को ज़्यादा दर्द वगैरह भी, कट वगैरह लगने की संभावना कम होती है, क्योंकि इसके आगे प्लास्टिक वगैरह लगी रहती है। यहाँ से जैसे कई बार हम नाई की दुकान में जाते हैं ना, जैसे बाल वगैरह कटवाने के लिए जाते हैं, अब मेरा जैसा व्यक्ति तो क्या जाएगा विद्यार्थी, मेरे तो बाल ही वैसे छोटे छोटे हैं और वैसे उड़ गए, अब वो कोई दिक्कत नहीं। जो भी थे पहले बड़े गहरे बाल थे, लेकिन अब छोटे हैं, छोटे के अब तो है ही नहीं एक प्रकार से मान लीजिए, अब तो गंजापन आ गया कुल मिला के बात ये। तो ये जो आप कई लोग जिनके बड़े बड़े बाल है, तो वो जब जैसे आप जाते हैं वहां पर, तो वो नाई जो होता है वो आपके बालों को भी ऐसी मशीन से काटता है, कई बार डिजाइन भी बनाता है। तो वो ही सिस्टम है मानव में वही जानवरों में। कई जानवरों का विद्यार्थी आपने देखा होगा जो आजकल मॉडर्न पशुपालक है वो क्या करते हैं, इनकी जो भेड़ को ऊन को हटाते हैं तो उसको डिजाइन से हटवा लेते हैं, तो कई बार तो डिजाइन बनवा लेते हैं। और कई जैसे राम भक्त है तो वो क्या करते हैं, राम का ऐसे उस पर लगवा लेते हैं। कई देशभक्त है तो वो उस पर ऐसा चिन्ह बनवा लेते हैं। तो कई डिजाइन भी बनवा लेते हैं ऊन को हटाने के दृष्टि से देखते हैं। तब आगे देखो, अगला है कि ऊन कतरते समय बरती जाने वाली जो सावधानियां हैं उनके बारे में, यानी कि भेड़ों को पाँच सात दिन पहले नहला देना चाहिए ताकि ऊन में गंदगी ना आए। जब ऊन काटी जाती है तो उस समय कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए, तो उसमें जो पहला बिंदु निकल के आ रहा है वो ये निकल के आ रहा है कि भाई ऊन काटने से पहले भेड़ को नहला धुलाना चाहिए। और कब, जब ऊन काटनी हो उसके पाँच सात दिन पहले से उसको नहलाना धुलाना चालू कर देना चाहिए, जिससे उसकी गंध वगैरह है वो सारी चीजें हट जाती है। हमेशा ऊन को मौसम को ध्यान में रखकर कातरनी करना चाहिए, मतलब मौसम का पूरा ध्यान रखे फिर उसके बाद में ऊन काटना चाहिए। ऊन कतरते समय पेट, छाती और टांगों की ऊन को अलग अलग रखना चाहिए, यानी पेट पे जो ऊन है उसको अलग, छाती पे जो ऊन मिल रही है उसको थोड़ा अलग, और टांगों पे जो मिल रही है उसको अलग अलग, ठीक है। और ऊन कतरने के बाद भेड़ों को धूप से बचाना चाहिए जब तक कि उनके शरीर पर एक इंच तक पुनः दोबारा वो ऊन ना आ जाए। मतलब जैसे अगर देखो, जिसके अभी देख थोड़ी देर पहले मैंने बताया था, एक इमेज बताई थी आपको, जैसे ये ये वाली जो भेड़ है, ये वाली भेड़ है, अब इसके देखो कितनी बड़ी ऊन है, अब इसको अचानक हटाया जाएगा और हटाकर विद्यार्थियों इसको अगर अचानक धूप में या ज़्यादा सर्दी में रखा जाएगा तो फिर इसकी स्किन को दिक्कत हो सकती है, मतलब बीमार वगैरह हो जाती है। तो फिर ऐसी स्थिति में इसको कोशिश करना चाहिए कि जब तक इसके कम से कम इतने इतने बड़े बाल नहीं आ जाते वापस, जब तक इसको धूप वगैरह में नहीं ले जाना चाहिए। इसके अलावा ऊन कतरते समय अगर त्वचा पर कोई कट लग जाता है तो उस पर विद्यार्थी जो टिंचर है, आयोडीन वगैरह है, विटामिन जो बीटाडीन वगैरह है, वो जो भी होती है दवाइयाँ होती है उनका प्रयोग करना चाहिए जिससे इसके कोई घाव ना बन जाए, उसका थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट बिंदु अन्य उनको भी जानते हैं कि भेड़ के अलावा अन्य जानवरों से भी रेशे बाल प्राप्त किए जाते हैं। भाई भीड़ भेड़ से तो ऊन प्राप्त की जाती है, उसमें कोई दिक्कत ही नहीं है, लेकिन अन्य भी कई जो जानवर है उनसे जो बाल या ऊन के रेशे या बाल प्राप्त किए जाते हैं उनका भी उपयोग ऊन की तरह ही किया जाता है। जैसे किस किस का किया जाता है, एक आपने सुना होगा बकरी, पश्मीना बकरी। तो पश्मीना बकरी से विद्यार्थी पश्मीना ऊन निकलती है। ये ज़्यादातर पहाड़ी क्षेत्रों में मिलती है, बकरी पहाड़ी नस्लों में है, जैसे चेंगू, चांगथान, पश्मीना वगैरह है, ये ऊन पहाड़ी बकरी है। अब देखो इस बकरी के भी कितने बड़े बाल है, तो इनका भी एक प्रकार से ऊन की बातें यूज लेते हैं और इसे पश्मीना ऊन के नाम से जाना जाता है। इस बकरी से जो ऊन प्राप्त होती है, इसमें उत्तम गुणवत्ता के कारण इससे कश्मीरी सोल बनती है। ये जो बकरी है ना पश्मीना, इसका प्रयोग विद्यार्थियों कश्मीरी सोल बनाने में किया जाता है, जो कि काफी महंगी और बहुत अच्छी होती है। उसके अलावा एक अंगोरा नस्ल की जो बकरी होती है विद्यार्थियों, उससे मोहेर नामक जो वह है, वो एक प्रकार से वस्त्र कह सकते हैं हम, वो बनाया जाता है। देखिए जैसे ये भेड़ दिखाई, ये अंगोरा दिखाई दे रही है आपको, ये एक बकरी है। क्या है? बकरी है। इसके जो बाल लंबे, घुंघरालू, नरम और चमकीले रेशे प्राप्त होते हैं, जिन्हें मोहेरे कहा जाता है। तो ये जो इसके ऊन है ना, ये वाला जो रेशे प्राप्त है, इसको मोहेर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मोहेर कहा जाता है। बकरी का अंगोरा नस्ल जिसे भेड़ जैसी बकरी कहते हैं, मतलब भेड़ की तरह दिखाई दे रही है, लेकिन ये भेड़ है नहीं, ये बकरी है। क्या विद्यार्थी ये बकरी है, ध्यान रखना। क्या है? बकरी। और इस बकरी की किस्म का नाम क्या? अंगोरा है। क्या है? अंगोरा। और इसकी जो ये रेशे हैं इनको मोहेर कहते हैं। क्या कहते हैं? मोहेर कहते हैं। इनका थोड़ा ध्यान रखना। आगे देखिए, अमेरिका ऊंट से प्राप्त नरम व गर्म रेशम के समान रेशों को अल्पाका कहते हैं। क्या कहते हैं? अल्पाका कहते हैं। तो देखिए अमेरिका में एक ऊंट होता है विद्यार्थियों, ये ऊंट दिखाई दे रहा है ना आपको, देखो ये ऊंट, इससे भी रस रेशे प्राप्त होते हैं कुछ ऊन के जैसे, और उसको क्या कहते हैं? अल्पाका। ये थोड़ा याद रखना आप। तो अल्पाका हो गया, इसके अलावा जैसे अभी हमने बात करी अंगोरा हो गया, इनके भी रेशे लिए जाते हैं। इसके अलावा जो पश्मीना बकरी है, इसका रेशा भी यूज होता है। तो इन सभी बिंदुओं का आप ध्यान रखना। इसके अलावा एक अंगोरा ऊन निकलती खरगोश से, खरगोश के बालों से, जैसे खरगोश देखो इसके कितने बड़े बड़े बाल है, तो इनसे जो प्राप्त होती है उसको अंगोरा ऊन कहते हैं। क्या कहते हैं? अंगोरा ऊन क्या होती है, इसको भी देख लेना आप थोड़ा सा। इसके अलावा जब ये ऊन निकाली जाती है तो इसको विद्यार्थियों बढ़िया तरीके से साफ किया जाता है और उसको कहते हैं अभिमार्जन करना या होर्डिंग करना। तो बेड से प्राप्त ऊन को धोकर और सुखाकर गंदगी निकालने की जो प्रक्रिया है वही होर्डिंग या अभिमार जो अभिमार्जन है वो कहलाता है। और इसका जो मैंने आपको फोटो वगैरह भी दिखाया है, मशीनों के द्वारा इसका अभिमार्जन किया जाता है। पहले देसी तरीके से किया जाता था, ऐसे बड़े पात्र में डाल दिया जाता था और उसमें यूं देते रहते थे, मतलब काफी पानी से उसको धोते थे। पहले ये था, आजकल मशीनें आ गई तो मशीनों से धो लेते हैं। और रीलिंग क्या है? तो रीलिंग रेशों को सीधा करके सेटना और फिर से लपेट कर धागा बनाना ही क्या कहलाता है? रीलिंग। तो कुल मिला के जो ऊन से जो धागा बना है उसी को रीलिंग कहते हैं। विद्यार्थियों एक मोटिवेशनल कोड है कि सपना एक देखोगे तो मुश्किलें हजार आएगी, लेकिन वो मंजर बड़ा खूबसूरत होगा जब कामयाबी शोर मचाएगी। इसी के साथ ये जो रून कतरना वाला चैप्टर था ये कंप्लीट हो गया विद्यार्थियों। तो आपको ये क्लास कैसी लगी? अच्छी लगी है तो अधिक से अधिक साथियों के साथ शेयर कीजिए और विद्यार्थियों, आपको अगर कोई डिमांड है कि सर इस टाइप के आप इसमें और कुछ इनोवेशन कर सकते हैं, नवाचार कर सकता हूँ, तो आप मुझे सजेस्ट करना, तो मैं बिल्कुल उसको आपकी जो भी सुझाव होंगे, अच्छे जो सुझाव होंगे उनको मैं मानूंगा। Thank you मित्रों।